quality factor का मतलब क्या है, छोटा सा टॉपिक है quality factor. इसको हम कैपिटल क्यू के सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। देखो जो सीरीज RLC सर्किट है उसका मैंने एक यूज आपको बताया था कि इसको हम यूज करते हैं ट्यूनिंग के लिए। जितने भी ट्यूनिंग सर्किट होते हैं जैसे रेडियो या टीवी या जितने भी ट्यूनिंग सर्किट होंगे जिसमें हमको बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज में से किसी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को रिसीव करना होगा, उस सर्किट को हम क्या बोलते हैं, ट्यूनिंग सर्किट। ठीक है, उस सर्किट से जिससे ये काम होता है, मतलब टीवी के अंदर भी होता है ये ट्यूनिंग सर्किट और रेडियो के अंदर भी होगा। तो ट्यूनिंग सर्किट का काम क्या है, बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज में से किसी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को रिसीव करना, छांटना, उसको अलग करना, एक तरह से फिल्टर करना, एक तरह से ये बोल सकते हो। तो किसी भी ट्यूनिंग सर्किट की क्वालिटी चेक करने के लिए कि वो किसी भी सिग्नल को रिसीव करने के लिए कितना अच्छा है, उसके लिए हम इसको कैलकुलेट करते हैं quality factor को। उस सर्किट का quality factor देखा जाएगा। quality factor अगर ज़्यादा है किसी भी सीरीज RLC सर्किट का, ये सीरीज RLC सर्किट ही होता है जो ट्यूनिंग में हम यूज़ करते हैं। अगर किसी भी सीरीज RLC सर्किट का quality factor अगर ज़्यादा होगा तो इसका मतलब वो किसी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को रिसीव करने के लिए उतना ही अच्छा माना जाएगा। कई बार रेडियो में ये दिक्कत आती है कि आपने देखा होगा कि रेडियो जो जब आप ट्यून करते हो तो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे आपको दो दो सिग्नल एक साथ सुनाई देते हैं। म्यूजिक भी आ रहा होता है, इधर न्यूज़ भी आ रही है, है ना, और दोनों सिग्नल मिक्स हो रहे हैं। तो उस उस रेडियो का क्या है, ट्यूनिंग सर्किट ज़्यादा अच्छा नहीं है, उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। अगर वो अच्छा ट्यून कर, कर पाता तो एक फ्रीक्वेंसी पे आपको एक ही सिग्नल मिलता, दो तीन सिग्नल मिक्स होके नहीं मिलते। तो उसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो quality factor को हम इससे कैलकुलेट करते हैं। आ, मतलब एक फॉर्मूला होता है और उससे चेक किया जाता है कि सर्किट कितना अच्छा रहेगा ट्यूनिंग के लिए। एक और चीज़ आप ऑब्जर्व कर सकते हो, अगर आपके पास ग्राफ है, कौन सा वाला ग्राफ, RLC सर्किट के लिए जो रेजोनेंस वाला ग्राफ अभी हमने ड्रॉ किया था, वो ग्राफ जितना पीक होगा, पीक का मतलब ये है कि उसमें देखो ये एक तो ये वाला ग्राफ है और दूसरा ग्राफ मैं ये ड्रॉ कर रहा हूँ, ये ऐसा सा। तो इन दोनों में ये वाला जो ग्राफ है ये पीक ग्राफ है, ऐसा नुकीला सा ग्राफ है। तो ये जो पीक ग्राफ होता है ये अच्छा होता है ट्यूनिंग के लिए, क्योंकि एक तो इसमें करंट आपको ज़्यादा मिल रहा होता है, दूसरा इसमें एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे ही आपको करंट मैक्सिमम मिलेगा, मतलब एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे ही ट्यूनिंग होगी, बाकी फ्रीक्वेंसीज पे ट्यूनिंग नहीं होगी, मतलब एक टाइम पे एक ही सिग्नल मिल रहा होगा। ट्यूनिंग का मतलब है कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे ही मैक्सिमम करंट मिलना चाहिए, सिग्नल मिलना चाहिए। यहाँ पे इतना ओमेगा आर फ्रीक्वेंसी पे आपको क्या मिलेगा, मैक्सिमम करंट मिलेगा इस वाले सर्किट में। लेकिन इस वाले सर्किट को देखो, दूसरे वाले को, तो ओमेगा आर फ्रीक्वेंसी पे आपको इतना करंट मिला, लेकिन अगर मैं ओमेगा आर से थोड़ा सा कम फ्रीक्वेंसी लेता हूँ ओमेगा वन, या थोड़ी सी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी लेता हूँ ओमेगा टू, तो इन पे भी आपको करंट लगभग बराबर सा ही मिल रहा है।
इसका मतलब जो सिग्नल ओमेगा आर फ्रीक्वेंसी पे रिसीव होगा, जो करंट फ्लो होगा सर्किट में, लगभग उतना ही करंट ओमेगा वन और ओमेगा टू फ्रीक्वेंसी पे भी सर्किट में फ्लो होगा। मतलब आ, अच्छा ओमेगा वन ओमेगा टू किसी दूसरे चैनल की फ्रीक्वेंसी है तो वो भी रिसीव होंगे, साथ में ये ओमेगा आर वाला सिग्नल भी रिसीव हो रहा होगा। मतलब इसमें गड़बड़ क्या होगी कि एक ही फ्रीक्वेंसी पे, जैसे ओमेगा आर फ्रीक्वेंसी पे आपको आ, खुद ये ओमेगा आर तो जो फ्रीक्वेंसी है वो वाला सिग्नल तो मिलेगा ही, साथ में इधर उधर वाले सिग्नल भी मिलेंगे। उसी तरीके से ओमेगा वन फ्रीक्वेंसी पे ओमेगा वन फ्रीक्वेंसी वाला सिग्नल तो मिलेगा ही, साथ में ओमेगा आर वाला भी थोड़ा सा मिलेगा। और मतलब इस तरीके से क्या होगा, डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा, क्योंकि इसमें करंट की वैल्यूज़ में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर आप ओमेगा आर फ्रीक्वेंसी पे देखते हो तो मैक्सिमम करंट है, ओमेगा वन ओमेगा टू पे देखते हो तो वो मैक्सिमम के आसपास ही है। जैसे ये ऐसी बात है जैसे एक क्लासरूम है, मान लो एक क्लास में हंड्रेड स्टूडेंट है, एक स्टूडेंट तेज बोल रहा है, है ना, और बाकी धीरे धीरे बोल रहे हैं, तो एक का जो आवाज़ है वो आप ध्यान से सुन सकते हो कि भी हाँ वो क्या बोल रहा है। लेकिन इस वाले केस में क्या होगा, इसमें ओमेगा वन फ्रीक्वेंसी पे ओमेगा वन फ्रीक्वेंसी वाला सिग्नल एक ये भी बोलेगा और दूसरा ओमेगा आर वाले भी बोलेगा एक साथ, और दोनों सिग्नल क्या होंगे, मिक्स, और दोनों का एम्पलीट्यूड लगभग बराबर है, दोनों बराबर इंटेंसिटी के साथ में बोल रहे हैं, तो दोनों सिग्नल क्या हो गए, मिक्स हो गए। और अब आप उसमें डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे हो कि कौन सा कहाँ पे क्या सिग्नल आ रहा है, है ना, तो ये थोड़ा खराब सर्किट होता है। तो सिर्फ ग्राफ देख के बताना हो तब तो ये पीक वाला जो ग्राफ होगा ये बेटर माना जाएगा, और ये वाला फ्लैट वाला ग्राफ है थोड़ा सा ये कंपेरेटिवली क्वालिटी के हिसाब से थोड़ा सा कम बेटर माना जाएगा, ये अच्छा नहीं है। तो आपको ग्राफ से चूज करना हो, कई बार ग्राफ से भी पूछते हैं कि ग्राफ देख के बताओ कि कौन सा सर्किट ट्यूनिंग के लिए बेटर है, तो जो पीक ग्राफ होगा वो हमेशा बेटर रहेगा, फ्लैट वाला ग्राफ हमेशा खराब रहेगा। quality factor को कैलकुलेट कैसे करते हैं, तो इसका देखो फॉर्मूला होता है, इसको रेजोनेंस कंडीशन में कैलकुलेट करते हैं। रेजोनेंस कंडीशन में इंडक्टर के across voltage drop divided by resistance के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप, या फिर आप यूज कर सकते हो दूसरा तरीका है रेजोनेंस कंडीशन में कैपेसिटर के across voltage drop divided by resistance के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप। ये दोनों फॉर्मूले यूज कर सकते हो। दोनों कैसे, क्योंकि वीएल और वीसी बराबर होते हैं। रेजोनेंस कंडीशन में वीएल और वीसी बराबर होंगे। क्यों होंगे बराबर? क्योंकि वीएल होगा आई नॉट इंटू एक्सएल और वीसी क्या होगा, आई नॉट इंटू एक्सी। और हमको पता है एक्सएल और एक्सी दोनों क्या होते हैं, रेजोनेंस कंडीशन में इक्वल होते हैं। अगर ये इक्वल नहीं होते तब तो इनकी वैल्यूज अलग अलग आती वीएल और वीसी की, लेकिन एक्सएल और एक्सी रेजोनेंस कंडीशन में क्या है, बराबर। तो वीएल अपॉन वीआर कर दो या वीसी अपॉन वीआर कर दो, एक ही बात है, दोनों से आंसर एक ही आएगा। चलो कैलकुलेट करके भी बता देता हूँ दोनों से आंसर सेम कैसे आएगा। इसका जो फॉर्मूला बनेगा ना उसको अपन डिराइव कर लेते हैं। Q equal to V L को मैंने लिखा, ये है maximum voltage drop across the inductor, I naught into XL लिखेंगे इसको, और वी आर क्या है, I naught into R. V L मतलब इंडक्टर के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप जो कि आई नॉट इंटू एक्सएल के बराबर होगा, क्योंकि इंडक्टर का जो रेजिस्टेंस होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सएल, और रेजिस्टेंस को हम आर बोलते हैं, इसलिए यहाँ पे हमने लिखा I naught into R. I naught आपस में कैंसिल हो जाएगा।
क्यू इक्वल टू आएगा, एक्सएल को हम क्या लिख सकते हैं, ओमेगा एल, है ना, लेकिन ये रेजोनेंस कंडीशन में ओमेगा है। ये कौन सी कंडीशन में ओमेगा है, रेजोनेंस कंडीशन में। अच्छा, ओमेगा आर क्या होता है, one upon root L C, पढ़ा था ना अभी हमने। Omega R resonating angular frequency one upon root L C के बराबर होती है। ये इंटू एल अपॉन आर ये वाला आएगा। क्यू इक्वल टू क्या आएगा, सॉल्व करोगे तो one upon R under root, ये रूट एल एक कैंसिल होगा और रूट एल बाई सी यहाँ पे बचेगा। फाइनली ये फॉर्मूला बना, इसी को हम क्या बोलते हैं, quality factor. और फॉर्मूला देख के भी बता सकते हो कि जिस, अ, सर्किट का आर ज़्यादा होगा उसका ग्राफ थोड़ा फ्लैट जैसा आएगा, और जिसका आर कम होगा उसका पीक ग्राफ आता है, ज़्यादा करंट फ्लो होता है उसमें। तो आर जिसका ज़्यादा होता है उसका quality factor कम होता है हमेशा। अगर कंपेयर करना हो ना दो सीरीज RLC सर्किट को, तो जिस सर्किट का रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसकी क्वालिटी हमेशा डाउन रहेगी, उसकी क्वालिटी हमेशा कम होगी। इस वाले फॉर्मूले से भी कैलकुलेट करके देखो, सेम आता है क्या formula. V C I naught into X C लिखेंगे divided by I naught into R, ठीक है। और फिर आई नॉट कैंसिल, एक्स को क्या लिख सकते हो, one upon omega C resonance condition में डिवाइडेड बाई आर। ये वन अपॉन ओमेगा आर की वैल्यू क्या है, one upon root L C into C divided by R, ये है। तो क्यू इक्वल टू, अब यहाँ पे देखो एक सी, ये मतलब एक सी कैंसिल होगा ना, रूट सी बचेगा, रूट सी अपॉन एल। और ये देखो यहाँ पे ये जो रूट सी अपॉन एल है, एल ऊपर चला जाएगा, आर नीचे पहले से लिखा हुआ है। तो सॉल्व करोगे तो ये देखो ये रूट एल है, ये ऊपर जाएगा और ये बनेगा रूट एल और सी नीचे रहेगा, ये वाला, ये वाला सॉरी ये, तो फॉर्मूला ओवरऑल सेम ही आएगा। इसको सॉल्व करोगे ना, इधर लिख देता हूँ, देखो ये क्या बनेगा, वन अपॉन ये बनेगा ये root, root C by root L और डिवाइडेड बाई आर। तो इसको थोड़ा सा आप रीअरेंज करोगे ना, मतलब ये ऊपर जाएगा, वन अपॉन ये लिखा हुआ है तो ये ऊपर चला जाएगा और ये नीचे है तो ये one upon R into root L by C ये बनेगा। दोनों से फॉर्मूला क्या आएगा, सेम। तो जिस सर्किट का रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा उसका quality factor कम रहेगा, और एल और सी की वैल्यूज़ भी मैटर करेंगी। दो अलग-अलग सर्किट के लिए अगर आपको quality factor कैलकुलेट करना हो, इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो, सॉल्व कर लो। जिसके लिए क्यू ज़्यादा आएगा वो ट्यूनिंग के लिए बेटर है, जिसके लिए क्यू कम आएगा वो क्वालिटी के लिए मतलब ट्यूनिंग के लिए ख़राब है। ठीक है, इस तरीके से कैलकुलेट कर लेंगे।